गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम आपके साथ व्याकरण पढ़ेंगे और व्याकरण में हम पदबंध पढ़ेंगे। देखिए बेटा लास्ट ईयर तक ये पदबंध जो था, ये हमारे सिलेबस में नहीं था बट जो लेटेस्ट सीबीएसई का इस साल का सिलेबस आया है, उसमें पदबंध है है ना? और हमारे लास्ट ईयर के सिलेबस में पद और शब्द और पद था, पदबंध नहीं था बट अभी जो हमारे सिलेबस में है वो पदबंध है। तो बेटा आप लोगों को थोड़ा सा मैं है ना वर्ण से शुरू करूँगी ताकि जो आपका थोड़ा बहुत भूला होगा, क्योंकि up to eight ninth class तक तो आपने पढ़ा ही होगा, बट एक बार मैं ब्रशअप करूँगी पदबंध से जाने से पहले मैं एक थोड़ा सा बैकग्राउंड आपका बनाऊँगी। तो बैकग्राउंड में क्या है कि जैसे हम वर्ण से बात शुरू करते हैं अपनी, बेटा वर्ण क्या होता है? देखिए वर्ण क्या है, भाषा की सबसे छोटी इकाई है जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण यानी क है, ख है, अ है, च है, ड है, कुछ भी कह लीजिए, है ना। तो क्या आप क के टुकड़े कर सकते हैं? नहीं कर सकते, है ना। अगर टुकड़े करेंगे तो वो कुछ रहेगा, उसका अस्तित्व ही नहीं रहेगा क का। तो कहने का मतलब ये है कि जो वर्ण है यानी क, उदाहरणार्थ कोई भी वर्ण हो सकता है, वर्ण जो है भाषा की सबसे छोटी इकाई है और उसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। ये थी वर्ण, है ना। अब वर्णों के सार्थक समूह से देखिए, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, या वर्णों का ऐसा समूह जिसका अर्थ हो उसे शब्द कहते हैं। देखिए जैसे क अकेला वर्ण है, म अकेला वर्ण है, ल अकेला वर्ण है, पर जब हम इन वर्णों को मिलाया तो क्या बना? फॉर एग्जाम्पल क म ल कमल। हमने क को प्लस म को प्लस ल को, यानी अलग अलग वर्णों को हमने मिलाया और शब्द बना कमल। तो यानी कि वर्णों के सार्थक समूह को शब्द, वर्णों के, जब वर्ण का सार्थक समूह, सार्थक शब्द क्यों यूज किया? सार्थक मतलब कमल, क म ल बनाना मतलब, अगर मैं बोलूं ल क म लकम, तो लकम का कोई मतलब नहीं है, यानी वो सार्थक नहीं है। तो इसीलिए याद रखना शब्द की परिभाषा क्या है, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, ठीक है। तो शब्द का उदाहरण मैंने दिया आपको कमल, है ना, कलम, कुछ भी बनाइए आप। अब आ, मैं आशा करती हूँ आपको वर्ण भी समझ आया होगा और शब्द भी समझ आया होगा। अब बात करूंगी मैं आपके साथ पद की। देखिए जब तक कमल अलग था तो वो एक शब्द था, पर अगर मैं बोलूं तालाब में कमल के बहुत फूल खिले हैं या तालाब में कमल के फूल खिले हैं, तो अब ये शब्द ना रह के क्या बन गया, पद बन गया। क्यों? क्योंकि ये वाक्य में प्रयुक्त हो गया। अब कमल जो शब्द था वो स्वतंत्र नहीं है, वो व्याकरण के नियमों में बंध चुका है, है ना। तो अब कमल यानी तालाब में कमल के फूल खिले हैं, तालाब एक पद है, कमल एक पद है, फूल एक पद है, खिले हैं एक पद है, है ना। यानी डिफरेंट पदों के मेल से ये क्या बन गया, एक पूरा वाक्य बन गया। तो आप याद रखिएगा, जैसे एक और उदाहरण देती हूँ, रतन। रतन जो है एक शब्द है, ठीक है, उसे अलग कहीं पे भी रख दीजिए तो वो एक शब्द है। पर अगर मैं बोलूँ रतन विद्यालय जाता है, अब ये रतन विद्यालय जाता है क्या हो गया, एक वाक्य हो गया, तो इसे पद कहेंगे। यानी कोई भी शब्द जब वाक्य में प्रयोग होगा, कोई भी शब्द जब वाक्य में प्रयोग या प्रयुक्त होकर, है ना, कुछ अर्थ को पूरा करेगा या अर्थ को पूरा करने में सहायक होगा तो वह पद कहलाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा वर्ण, शब्द और पद। अब आगे मैं आपको एक और उदाहरण देती हूँ आपको। जैसे मोहन लिखा हुआ है, कॉपी में आप मोहन लिख लीजिए, तो वो क्या है, शब्द है, है ना। पर मैं लिखूं मोहन पढ़ रहा है, तो ये क्या है, पद है। अब मैं एक और चीज बोलूंगी, मेरा भाई मोहन पढ़ रहा है, मेरा भाई मोहन पढ़ रहा है, यानी मोहन जो पढ़ रहा था, अब उसके साथ मैंने और क्या जोड़ दिया, मेरा भाई, मेरा भाई मोहन। और मोहन क्या है, संज्ञा है, है ना। जब तक मैंने बोला कि मोहन पढ़ रहा था वो सिंपल बात थी, पर जब मैंने बोला मेरा भाई मोहन पढ़ रहा है, तो यानी मोहन को एक्सप्लेन करने के लिए, है ना, यानी ये जो मेरा भाई शब्द है, मेरा भाई, है ना, इसने मोहन को, मोहन शब्द को और अधिक विस्तार दिया, है ना, इसको और अधिक एक्सप्लेन किया। तो बेसिकली यही है पदबंध। पदबंध क्या है, यही है, है ना। जब मोहन को और फ्रेजेस हम इंग्लिश में पढ़ते हैं ना, फ्रेजेस, तो इसमें क्या है, वही फ्रेजेस जो हैं किस तरह से हमने देखिए क्या कहते हैं, उदाहरण को मैं रिपीट करूंगी, मोहन। शब्द।